तो आज हम बायोमोलिक्यूल्स का Mind map देखेंगे। काफ़ी मेहनत लगी है इसे बनाने में और काफ़ी अच्छा चैप्टर भी है ये, ठीक है। तो ये पूरा Mind map है, तो आप पढ़ना शुरू करते हैं इसको।
Hello everyone, welcome to NEET Guru classes. तो आज हम Chapter 9 का यानी बायोमोलिक्यूल्स का Mind map देखेंगे। Chapter 1 से लेके 8 तक का Mind map हम बना चुके हैं और उसका pdf भी मैं आपको दे चुका हूं, तो वो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके थ्रू आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो आज इस चैप्टर का Mind map हम पढ़ेंगे, पूरी तरीके से NCERT based होगा और ये जैसे कि आपको पता है बहुत ही ज़्यादा fact based chapter है, इसमें चीज़ें याद करने वाली ज़्यादा हैं, इसी वजह से बहुत ही अच्छा Mind map इसका बना हुआ है, ठीक। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा थोड़ा। अब हम इसको शुरू करेंगे, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ जिससे आपको सही दिखे। तो शुरू करते हैं बायोमोलिक्यूल से। इसको एक बार अच्छे से आप वीडियो देख लिया करिए, क्योंकि अगर आप वीडियो नहीं देखेंगे, डायरेक्ट pdf डाउनलोड कर लेंगे तो हो सकता है कि कुछ पॉइंट्स आपको ना समझ में आए, ठीक है। तो पहले एक बार वीडियो देख लिया करिए। अगर वीडियो देखने के बाद आप pdf डाउनलोड करते हैं तो आपको हर एक पॉइंट समझ में आ जाएगा, हर चीज़ है। अगली बार आपको रिवाइज करने में भी दिक्कत नहीं होगी। तो शुरू करते हैं। बायोमोलिक्यूल्स क्या होते हैं? All carbon compounds found in living tissue. जितने भी कार्बन वाले कंपाउंड लिविंग टिश्यू में पाए जाते हैं वो बायोमोलिक्यूल्स होते हैं। इसमें ये ध्यान रखना है आपको, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर, ये जो पांचों हैं ये ह्यूमन में ज़्यादा होते हैं in comparison to earth crust. NCERT में ये टेबल दी गई है कि कौन सा किस में ज़्यादा होता है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये पांचों ह्यूमन में ज़्यादा होते हैं। अब बाकी कोई आएंगे तो आप उसको डायरेक्ट लगा दीजिएगा कि अर्थ क्रस्ट में ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो ये पांचों ह्यूमन में ज़्यादा होते हैं देन अर्थ क्रस्ट, ठीक। फिर उसके बाद आपको कई तरीके के कंपाउंड्स के बारे में बताया गया है। सबसे पहले आपको ये जानना है केमिकल एनालिसिस। केमिकल एनालिसिस क्या होती है कि हम लिविंग टिश्यू लेते हैं, उसको ग्राइंड करते हैं। ग्राइंड मतलब पीसना। किस चीज में पीसते हैं? Trichloroacetic acid, C C L three C double O H, इसमें पीसते हैं हम, ठीक। लिविंग टिश्यू को, लिविंग टिश्यू में कुछ भी ले सकते हैं, एक पत्ती ले लीजिए या फिर जनरली हम इंसान के ह्यूमन का टुकड़ा, लीवर का टुकड़ा लेते हैं, ठीक है। लीवर क्योंकि रीजनरेट कर सकता है, इस वजह से लीवर का टुकड़ा। तो लिविंग टिश्यू को ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड में हम ग्राइंड करते हैं, पीसते हैं, तो हमें दो चीजें दिखती हैं, फिल्ट्रेट और रिटेंटेट। जो फिल्ट्रेट होता है उसे हम एसिड सॉल्युबल पूल कहते हैं, रिटेंटेट जो होता है वो एसिड इनसॉल्युबल पूल कहते हैं। अब जो फिल्ट्रेट होता है इसमें कई सारे हमें ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पाए जाते हैं, ठीक है। Lot of organic compounds are found filtrate में, ठीक। फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड हमें उसमें मिल गए। अब इनऑर्गेनिक कंपाउंड के लिए हम डिस्ट्रक्टिव एक्सपेरिमेंट कहते हैं। डिस्ट्रक्टिव एक्सपेरिमेंट में क्या करते हैं कि ड्राई लिविंग टिश्यू लेते हैं, जैसे पत्ती लेते हैं, उसको सुखा लेते हैं, उसमें से पूरा पानी खत्म होना चाहिए, ड्राई कर लेते हैं। फिर उसके बाद उसको बर्न कर देते हैं, ठीक, देन बर्न इट। अब उसमें जो कार्बन होता है, carbon is removed in form of CO two, वो कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में बाहर चला जाता है सारा कार्बन। बचता क्या है? ऐश, यानी राख बचती है। राख में हमें इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं, ठीक। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, जो ऐश बचती है डिस्ट्रक्टिव एक्सपेरिमेंट में, जो ऐश बचती है उसमें हमें इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब आते हैं कंपाउंड्स पे। तो अमीनो एसिड, अमीनो एसिड जो होती है उसका ये स्ट्रक्चर होता है, बीच में एक कार्बन होता है, एक तरफ एन एच टू, एक तरफ सी डब्ल्यू एच, एक तरफ आर ग्रुप, एक तरफ एच। तो हाइड्रोजन, एन एच टू और सी डब्ल्यू एच, ये चार तीनों तो कंफर्म है। आर जो होता है वो वेरिएबल ग्रुप होता है, यानी चेंज होता रहता है। जैसे अगर आर हाइड्रोजन है तो उस अमीनो एसिड को हम ग्लाइसिन कहेंगे, अगर आर सी एच थ्री है तो उस अमीनो एसिड को एलेनिन कहेंगे, अगर R C H two O H है तो उस अमीनो एसिड को सेरीन कहेंगे। ठीक, तो आर के अकॉर्डिंग अमीनो एसिड के नाम बदल जाएंगे। ठीक, अमीनो एसिड भी बदल जाएगी। अब अमीनो एसिड जो होती है वो चार तरह की, एसिड बेस, एसिडिक, बेसिक, न्यूट्रल और एरोमेटिक। एसिडिक में एक एग्जांपल ध्यान रखना है ग्लूटामिक एसिड, बेसिक में लाइसिन, न्यूट्रल में वैलिन और एरोमेटिक में तीन एग्जांपल हैं, टायरोसिन, फिना-, फिनाइल एलेनिन और ट्रिप्टोफैन। ये तीनों एग्जांपल आपको ध्यान रखना है। ठीक, एरोमेटिक होती हैं ये तीनों। अब ज्यूटरआयन फॉर्म क्या होता है, जैसे ये कार्बन है, एक तरफ एन एच टू था, एक तरफ सी डब्ल्यू एच था। N H two C W H ना, सी डब्ल्यू एच क्या करता है, हाइड्रोजन अपना दे देता है एन एच टू को, तो एन एच थ्री हो जाता है और यहाँ पे सी डब्ल्यू ओ माइनस हो जाता है। तो जब अमीनो एसिड पे प्लस और निगेटिव चार्ज दोनों आ जाए, यानी प्लस माइनस चार्ज दोनों आ जाए, तो उसको कहते हैं ज्यूटर आयन फॉर्म। ठीक है, तो यहाँ देखिए कार्बन है, आर ग्रुप और एच ग्रुप ऐसे ही है, बस इस अमीनो एसिड में यहाँ से हाइड्रोजन हट गया तो यहाँ निगेटिव चार्ज आ गया है और यहाँ पे हाइड्रोजन आके जुड़ गया है जिसपे पॉजिटिव चार्ज आ गया है, तो इसको कहते हैं ज्यूटर आयन फॉर्म। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है काफी ज्यादा बोर्ड्स में और NEET में दोनों। अब आते हैं लिपिड। लिपिड जो होता है एक तरह की फैटी एसिड हो सकती है या फिर ग्लिसरॉल और फैटी एसिड दोनों मिला के हो सकता है। ठीक, तो फैटी एसिड भी हो सकता है, ग्लिसरॉल और फैटी एसिड भी हो सकता है। तो जो फैटी एसिड होता है इसमें दो ग्रुप होते हैं, एक आर ग्रुप होता है और एक होता है अल्काइल ग्रुप। आर ग्रुप जो होता है उसमें वन कार्बन होते हैं और अल्काइल ग्रुप में एक से लेकर उन्नीस कार्बन तक हो सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए पामिटिक एसिड। पामिटिक एसिड में कितने कार्बन होते हैं, सोलह। एक जो होता है आर ग्रुप का, पंद्रह अल्काइल ग्रुप का, ठीक, टोटल सोलह कार्बन। एराकिडोनिक एसिड में बीस कार्बन होते हैं, एक आर ग्रुप में, उन्नीस अल्काइल ग्रुप में। ठीक, तो ये चीज ध्यान रखिएगा आप। फैटी एसिड में दो ग्रुप होते हैं, एक आर ग्रुप में होगा कार्बन, अल्काइल ग्रुप में एक से लेकर उन्नीस कार्बन तक हो सकते हैं। फिर अगर लिपिड में ग्लिसरॉल और फैटी एसिड दोनों है तो ये याद रखना है, एक ग्लिसरॉल के साथ एक फैटी एसिड होगा तो मोनोग्लिसराइड कहेंगे, एक ग्लिसरॉल के साथ दो फैटी एसिड होंगे तो डाइग्लिसराइड कहेंगे, एक ग्लिसरॉल के साथ थ्री फैटी एसिड होंगे तो ट्राइग्लिसराइड कहेंगे। ये चीज ध्यान रखिएगा। ठीक, अब ये भी ध्यान रखिएगा, फास्फोरस और लिपिड के साथ अगर जुड़ जाता है तो उसको हम फॉस्फोलिपिड कहते हैं, और एक फॉस्फोलिपिड का एग्जाम्पल है लेसिथिन। ये चीज ध्यान रखिएगा। फॉस्फोलिपिड कहाँ पाया जाता है, आपने पढ़ा था सेल वाला जो चैप्टर था, पिछला Mind map जो था उसमें आपने पढ़ा था जो लिपिड होता है सेल मेम्ब्रेन में वो फॉस्फोलिपिड होता है। ठीक, तो फास्फोरस के साथ लिपिड जब ऐड होता है तो उसको फॉस्फोलिपिड कहते हैं, और इसका एग्जाम्पल है लेसिथिन। लेसिथिन एक तरह का फॉस्फोलिपिड है। तो ये था पहला पेज। अब हम आते हैं दूसरे पेज पे।
ये है हमारा दूसरा पेज, ठीक। इसमें भी कई तरह के कंपाउंड ही आपको पढ़ना है, ठीक है। तो शुरुआत करेंगे हम न्यूक्लिक एसिड से। जो न्यूक्लिक एसिड होता है ये पॉलीमर होता है न्यूक्लियोटाइड का। न्यूक्लियोटाइड में तीन चीज होती है, शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट। जो शुगर और नाइट्रोजन बेस होता है इन दोनों को मिला के न्यूक्लियोसाइड कहते हैं, ठीक। और अगर तीनों को मिला दिया जाए या कि, यानी कि न्यूक्लियोसाइड और फॉस्फेट दोनों को मिला लिया जाए तो न्यूक्लियोटाइड बन जाएगा, ठीक है। अब नाइट्रोजन बेस जो होता है वो दो तरीके होते हैं, प्योरिन और पिरिमिडिन। प्योरिन जो होते हैं वो डबल रिंग होते हैं, पिरिमिडिन सिंगल रिंग होते हैं। प्योरिन में दो आते हैं, एडेनिन और ग्वानिन, और पिरिमिडिन में तीन आते हैं, साइटोसिन, यूरेसिल और थाइमिन, ठीक। तो ये न्यूक्लिक एसिड के बारे में ध्यान रखना है। अब आते हैं पॉलीसेकेराइड पे। पॉलीसेकेराइड जो होता है मेड ऑफ मोनोसेकेराइड। मोनोसेकेराइड के पॉलीमर होते हैं, जैसे सेलुलोज का मोनोसेकेराइड ग्लूकोज होता है, इनुलिन का मोनोसेकेराइड फ्रक्टोज होता है और काइटिन का एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन होता है। एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन को नाग कहते हैं, एन ए जी, ठीक। तो ये जानिएगा, काइटिन जो होता है आपको पता है फंजाई की सेल वॉल में पाया जाता है, ठीक। तो इसका पॉलीमर मोनोमर याद रखिएगा। अब जो पॉलीसेकेराइड होता है वो एक तरह की चेन होती है, जो लेफ्ट हैंड होता है चेन को उसको हम नॉन रिड्यूसिंग कहते हैं और जो राइट हैंड उसका होता है उसको हम रिड्यूसिंग कहते हैं। तो ये याद रखिएगा कि आर से राइट और आर से रिड्यूसिंग, यानी राइट हैंड रिड्यूसिंग होता है, ठीक, पॉलीसेकेराइड्स में। अब जो बचा यानी लेफ्ट हैंड वो नॉन रिड्यूसिंग होता है। अब स्टार्च जो होता है इसके बारे में याद रखिए, give iodine test due to helix structure. Starch जो होता है इसका स्ट्रक्चर हेलिक्स के फॉर्म में होता है, इसी वजह से ये आयोडीन टेस्ट देता है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। तो हर एक पॉइंट्स मैंने कवर किए हैं NCERT के, मतलब एकदम बेसिक से लेके और एकदम डीप तक जितने भी पॉइंट्स हो सकते थे सारे कवर किए मैंने, ठीक है। अगर आप अपने आप से NCERT पढ़ते होंगे तो इसमें कई पॉइंट ऐसे होंगे आपको लग रहा होगा कि NCERT बाहर है, लेकिन सारे पॉइंट NCERT से हैं। अब आते हैं प्रोटीन पे। प्रोटीन में, प्रोटीन भी एक तरह की स्ट्रेट चेन होती है, ठीक। अगर स्ट्रेट चेन होगी तो पहला स्ट्रक्चर जो होता है, प्राइमरी स्ट्रक्चर जो होता है वो स्ट्रेट चेन होता है, ठीक। तो अगर स्ट्रेट चेन है तो उसमें जो लेफ्ट एंड होता है उसको हम एन टर्मिनल कहते हैं और जो राइट एंड होता है उसको हम सी टर्मिनल कहते हैं। तो प्रोटीन में एन और सी दोनों याद रखिएगा, राइट वाला सी होता है, ठीक। तो ये है प्रोटीन का स्ट्रक्चर थोड़ा सा। अब प्रोटीन जिसके चीज से बना होता है अमीनो एसिड से, ठीक। तो ये आखिरी में मैंने दिखाया ये चीज, protein is polymer of amino acid, protein amino acid का पॉलीमर है, ठीक। अब स्ट्रक्चर्स पढ़ते हैं। प्रोटीन के स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, चार होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी और क्वाटरनरी। प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है स्ट्रेट रॉड की तरह होता है, जैसे ये प्राइमरी स्ट्रक्चर है, ठीक। सेकेंडरी स्ट्रक्चर दो तरह के होते हैं, alpha helix and beta pleated sheet. तो इसी रॉड को आप थोड़ा सा मतलब टेढ़ा मेढ़ा कर दीजिए तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर बन जाता है। फिर टर्सरी स्ट्रक्चर आता है necessary for function of protein. Tertiary structure जो होता है ये प्रोटीन के फंक्शन के लिए जरूरी होता है, यानी अगर प्रोटीन अपनी प्राइमरी और सेकेंडरी स्ट्रक्चर में है तो वो फंक्शन नहीं कर सकता, वो टर्सरी स्ट्रक्चर में होना चाहिए तभी वो फंक्शन करेगा। फिर आते हैं quaternary structure. Quaternary structure made by arranging tertiary structure. Tertiary structure को एक के साथ एक अरेंज कर दिया जाता है तो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर्स बन जाते हैं, ठीक।
तो ये रहा प्रोटीन का स्ट्रक्चर वाला पार्ट, ठीक, इसको आप ध्यान रखिएगा। अब थोड़ा सा क्लासिफिकेशन देखते हैं प्रोटीन का। प्रोटीन दो तरह के होते हैं, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल। एसेंशियल जो होते हैं फूड के थ्रू लिए जाते हैं, टेकन थ्रू फूड, ठीक। नॉन एसेंशियल जो होते हैं वो बॉडी में हमारे बनाए जाते हैं, हमारे बॉडी में बनाए जाते हैं, इसी वजह से इनकी जरूरत नहीं होती है, तो बाहर से लेने की, मतलब बाहर से लेने की जरूरत नहीं होती है, तो इसी वजह से हम इनको नॉन एसेंशियल कहते हैं। तो एसेंशियल वाले हम खाने के थ्रू लेते हैं, नॉन एसेंशियल वाले हमारे बॉडी में बनते हैं, ठीक। अब एक प्रोटीन है ग्लूट फोर, इसको NEET में पूछा गया था इसलिए मैंने रख लिया है, और NCERT में है भी। तो ग्लूट फोर जो होता है enable glucose transport into cell, ये ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट करता है सेल के अंदर, ये एक तरह का प्रोटीन है, ध्यान रखिएगा। अब मोस्ट अबेंडेंट प्रोटीन की बात करें, अगर एनिमल्स की बात करें तो सबसे ज्यादा अबेंडेंट प्रोटीन कोलेजन होता है, कोलेजन प्रोटीन। अगर होल बायोस्फीयर की बात करें यानी पूरी दुनिया में कह लीजिए, तो रुबिस्को प्रोटीन जो होता है वो सबसे ज्यादा अबेंडेंट होता है, ठीक, ये चीज ध्यान रखिएगा। रुबिस्को का पूरा फुल फॉर्म भी है, लेकिन ज्यादातर पूछते नहीं है कहीं पे, ठीक। तो ये हो गया। अच्छा, न्यूक्लिक एसिड का यहाँ पे आप देखिए एक सेकंड, न्यूक्लिक एसिड का एक कड़ी यहाँ पे मैंने लिखी है। न्यूक्लिक एसिड में आपको पता है नाइट्रोजन बेस जो होता है दो तरह की होती है, जो शुगर होती है ये भी दो तरह की होती है, डीऑक्सीराइबोज और राइबोज। अगर डीऑक्सीराइबोज शुगर होगी तो उसे डीएनए कहेंगे, राइबोज शुगर होगी तो आरएनए कहेंगे। डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक। तो ये होता है डीऑक्सी शुगर के बेसिस पे दो अलग अलग तरह के डीएनए, मतलब न्यूक्लिक एसिड। अब आते हैं डीएनए पे। डीएनए के बारे में हमारे दिया गया है, जो डीएनए की चीजें दी गई हैं, मतलब NCERT में जितनी भी चीजें डीएनए की बताई गई हैं वो बी डीएनए की बताई गई हैं। और NCERT ने ये चीज लिखा है कि डीएनए कई तरह के होते हैं, यहाँ पे जो डीएनए बताया गया है वो बी डीएनए। तो ये याद रखिएगा, जो हम डीएनए पढ़ते हैं वो बी डीएनए होता है, ठीक। ए डीएनए भी होता है, सी डीएनए भी होता है, जेड डीएनए भी होता है, लेकिन हमें बी डीएनए पढ़ना है, ठीक। तो बी डीएनए होता है, हेलिक्स, डबल हेलिक्स का मॉडल होता है, जो कि double helix model given by Watson and Crick, Watson and Crick के द्वारा दिया गया था, ठीक। डबल हेलिक्स मॉडल होता है। अब डीएनए फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। अब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस होती है, अगर आप इसमें देखेंगे तो टोटल दस बेस पेयर पाए जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक। तो टेन बेस पेयर पर टर्न, एक टर्न पे दस बेस पेयर पाए जाते हैं। राइज पर बेस पेयर यानी दो बेस पेयर के बीच में कितना डिस्टेंस होता है, तो थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम होता है। तीसरी चीज है पिच। पिच क्या होती है, यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस। पिच जो होती है चौंतीस एंगस्ट्रॉम होती है, क्योंकि दस बेस पेयर होते हैं, थ्री पॉइंट फोर इंटू टेन करेंगे तो आप थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम आ जाएगा, ठीक है। तो ये डेटा जो है, ये राइस पर पेयर, पर बेस पेयर और पिच, ये बहुत पूछा जाता है NEET में, NEET के लिए खास कर याद रखिएगा।
अब डीएनए में ये जो अं-, अंदर की ओर है ये सब बेस हैं, ठीक, और ये जो लाइन है इसको हम बैकबोन कहते हैं, और ये बैकबोन शुगर और फॉस्फेट से मिलकर बनी हुई होती है। तो डीएनए की बैकबोन किससे मिलकर बनी होती है? शुगर फॉस्फेट से, ये याद रखिएगा। आखिरी पॉइंट है डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल, जो कि वाटसन एंड क्रिक ने दिया था, ठीक। तो ये चीजें आपको याद रखनी है डीएनए के बारे में। अब हम अगले पार्ट, अगले पेज पे आते हैं। लगभग साढ़े तीन पेज का है Mind map पूरा। इसमें मेटाबोलाइट्स के बारे में और मेटाबॉलिक पाथवे के बारे में पढ़ेंगे हम। तो जो मेटाबोलाइट्स होते हैं ये दो तरह के, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी वाले जो होते हैं उनका फंक्शन हमें पता होता है। Primary metabolites function in is known in host. Host मतलब जो पैदा कर रहा है, ठीक है। जैसे अमीनो एसिड जो, जो बना रहा है, जैसे हम अमीनो एसिड बना रहे हैं तो हमें पता है कि हमारे अंदर क्या फंक्शन है अमीनो एसिड का, अमीनो एसिड से प्रोटीन बनेगी। या फिर हम शुगर बना रहे हैं तो क्या फंक्शन है शुगर का, शुगर से हमें एनर्जी मिलती है, ग्लूकोज मिलता है, ठीक। तो प्राइमरी के फंक्शन हमें पता होते हैं, लेकिन जो सेकेंडरी होता है उसका फंक्शन होस्ट में नहीं पता होता है। Function in host is unknown. Host मतलब जो बना रहा है। जैसे पेड़ जो होता है रबर क्यों बनाता है हमें नहीं पता, एसेंशियल ऑयल क्यों बनाता है ये हमें नहीं पता। जैसे हमारे लिए तो ये रबड़ हमें पता है, रबड़ से हम कई चीजें बना सकते हैं, हमारे लिए तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन पेड़ के लिए क्यों ये जरूरी है ये हमें नहीं पता। तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट जो होते हैं उनका फंक्शन होस्ट में नहीं पता, यानी जो बनाता है उसके अंदर हमें नहीं पता होता है, ठीक। अब मेटाबॉलिक पाथवे दो तरह के होते हैं, कैटाबॉलिक पाथवे और एनाबॉलिक पाथवे। कैटाबॉलिक पाथवे में कोई चीज बनती है और सॉरी टूटती है, जैसे कॉम्प्लेक्स से सिंपल होती है। जैसे हम खाना खाते हैं तो वो एक रोटी होती है, उसको कार्बोहाइड्रेट में बदला जाता है, फिर मतलब सिंपल शुगर्स में चेंज किया जाता है। तो कॉम्प्लेक्स से सिंपल चीजें बनती हैं, ठीक, कैटाबॉलिक पाथवे में। इससे रिलीज एनर्जी, इससे एनर्जी मिलती है, ठीक। एनाबॉलिक पाथवे में हमें सिंपल से कॉम्प्लेक्स चीजें बनाती है और इसमें एनर्जी यूज होती है, ठीक। तो यहाँ से एनर्जी निकलती है और इसमें यूज होती है, ये दोनों पाथवे होते हैं। अब आते हैं यहाँ पे बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स का दो क्लासिफिकेशन है, बायो माइक्रोमोलिक्यूल्स और बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स। आप ये भी कह सकते हैं, सिर्फ बायो हटा सकते हैं दोनों में से, सिर्फ माइक्रोमोलिक्यूल और सिर्फ मैक्रोमोलिक्यूल्स भी आप कह सकते हैं, ठीक। तो जो माइक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं इनका मॉलिक्यूलर वेट जो होता है 18 से 800 डाल्टन के बीच में होता है, और ये किस चीज में पाए जाते हैं? एसिड सॉल्युबल पूल में पाए जाते हैं, ठीक। बायो मैक्रोमोलिक्यूल जो होते हैं इनका मॉलिक्यूलर वेट 10,000 डाल्टन से ज्यादा होता है, ये हमेशा पॉलीमर होते हैं, ठीक। और ये टोटल चार होते हैं, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, पॉलीसेकेराइड और लिपिड। हालांकि यहाँ पे एक्सेप्शन बहुत बड़ा है लिपिड। लिपिड जो होता है वो ना ही 10,000 डाल्टन से ज्यादा उसका मॉलिक्यूलर वेट होता है और ना ही वो पॉलीमर होता है, वो मोनोमर होता है, फिर भी उसको हम बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स कहते हैं, ठीक। तो exception to both properties of molecule, ये दोनों प्रॉपर्टी इसके लिपिड के अंदर नहीं होती, फिर भी इसको हम मैक्रोमोलिक्यूल कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज जरूर याद रखिएगा, एक्सेप्शन लिपिड है, ठीक।
अब ये पॉइंट भी ध्यान रखिए, लिविंग स्टेट जो होती है नॉन इक्विलिब्रियम होती है और स्टेडी स्टेट होती है, ठीक। कोई भी चीज जब इक्विलिब्रियम में होती है वो काम नहीं कर सकती, लेकिन हम काम करते हैं तो इसी वजह से हम नॉन इक्विलिब्रियम में हैं, ठीक, और स्टेडी स्टेट है। ब्लड ग्लूकोज में का लेवल भी आपको याद रखना है, जो कि NCERT में दिया गया है, 4.2 से 6.1 मिली मोल पर लीटर होता है, ठीक। ये NEET में पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा ब्लड ग्लूकोज का लीवर लेवल। अब आते हैं एंजाइम्स पे, ठीक है। एंजाइम्स जो होते हैं मोस्टली एंजाइम्स आर प्रोटीन, ज्यादातर प्रोटीन होते हैं, लेकिन राइबोजाइम एक ऐसा एंजाइम है जो कि न्यूक्लिक एसिड से बना होता है, ठीक। तो राइबोजाइम एक ऐसा एंजाइम है जो कि न्यूक्लिक एसिड से बना होता है। एक्टिव साइट्स जो होती है एंजाइम्स में वो सिर्फ टर्सरी स्ट्रक्चर में देखी जाती है। अब एंजाइम्स जो होते हैं वो बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर पे काम नहीं कर सकते, तो get damage at high temperature more than 40 degree Celsius, 40 degree Celsius से ज्यादा टेम्परेचर जो होता है उस पर डैमेज हो जाते हैं, ठीक, enzyme. Some enzymes are thermally stable, हालांकि कुछ एंजाइम थर्मली स्टेबल होते हैं, जैसे कि टैक पॉलीमरेज। टैक पॉलीमरेज जो होता है वो can work at 70 to 80 degree Celsius, 70 से 80 डिग्री सेल्सियस पे भी काम कर सकता है, ठीक है। तो ये चीज एंजाइम के बारे में ध्यान रखिएगा। अब आते हैं केमिकल रिएक्शंस पे। केमिकल रिएक्शंस में एक NCERT ने एग्जांपल दिया है इस रिएक्शन का, पहले ये चीज पढ़ लीजिए। रेट डबल और हाफ, रेट जो होता है वो डबल हो जाएगा या फिर हाफ हो जाएगा अगर टेम्परेचर को हम इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर दें बाई 10 डिग्री सेल्सियस। यानी अगर हम टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दें तो रेट डबल हो जाएगा, और अगर 10 डिग्री सेल्सियस घटा दें तो रेट हाफ हो जाएगा, ठीक। अब ये चीज ध्यान रखिएगा। अब ये रिएक्शन समझिए, रिएक्शन ये है, कार्बन डाइऑक्साइड H2O को मिला के हमारे बॉडी में H2CO3 बनाया जाता है और इसके लिए कार्बोनिक एनहाइड्रेस नाम का एंजाइम होता है, ठीक। अगर हम बिना एंजाइम के ये रिएक्शन करवाएं तो 200 कार्ब H2CO3 हमें मिलते हैं एक घंटे में, लेकिन अगर वही एंजाइम के साथ हम रिएक्शन कराएं तो हमें 6 लाख H2CO3 मिलते हैं एक सेकंड में। तो ये जो डेटा है 6 लाख H2SO3 इन 1 सेकंड, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो आप ये देख रहे हैं कि एंजाइम की पावर कितनी ज्यादा है। विदाउट एंजाइम 200 मिल रहा है, वो भी एक घंटे में, एंजाइम के साथ हमें 6 लाख मिल रहा है हर सेकंड में, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। इस केमिकल रिएक्शन के थ्रू यही समझाया गया है कि एंजाइम की जो पावर होती है वो कितनी इनक्रेडिबल होती है। अब ये ग्राफ ध्यान रखना है, enzyme works by decreasing activation energy. Enzyme कैसे काम करते हैं? एक्टिवेशन एनर्जी को डिक्रीज करते हैं। जैसे यहाँ पे एस जो होता है ये सबस्ट्रेट है, पी प्रोडक्ट है। सबस्ट्रेट मतलब जो भी चीजें हमने ली हैं, जैसे यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड H2 सबस्ट्रेट है, H2CO3 प्रोडक्ट है। तो जो A2 है वो विदाउट एंजाइम है, यानी बहुत ज्यादा एक्टिवेशन एनर्जी। A1 जो है वो विद एंजाइम है, यानी हमें एंजाइम क्या, एंजाइम ने क्या किया, एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर दिया। तो ये ग्राफ आपको ध्यान में रखना है, ठीक। अब हम आते हैं अगले पेज पे।
अगला पेज हमारा आधा पेज ही है, तो और बड़ा कर लेते हैं इसको। Factors affecting enzyme activity, enzyme को कौन कौन अफेक्ट करता है, ठीक, एंजाइम की एक्टिविटी को। पहली चीज टेम्परेचर एंड पीएच। हर एंजाइम का अपना एक टेम्परेचर और पीएच होता है जिसपे वो मैक्सिमम काम करता है। उससे ज़्यादा बढ़ाओगे या उससे ज़्यादा कम करोगे तो वो खराब जाएगा, काम नहीं कर पाएगा। तो ये देखो एंजाइम एक्टिविटी जो होती है वो ऑप्टिमम पीएच या टेम्परेचर पे मैक्सिमम होती है। यहाँ मैक्सिमम है, अब टेम्परेचर बढ़ाओ या फिर कम करो, दोनों में एंजाइम की एक्टिविटी कम हो जाएगी, ठीक है। तो एक ऑप्टिमम पीएच और टेम्परेचर होता है। फिर आते हैं कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट। कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है, जैसे जैसे कंसंट्रेशन बढ़ाओ पहले तो रिएक्शन रेट बढ़ता है, फिर उसके बाद कांस्टेंट हो जाता है। वी मैक्स क्या होता है, मैक्सिमम वेलोसिटी, यानी कि यहाँ पे रिएक्शन का रेट कांस्टेंट हो गया, इससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा। फिर कंसंट्रेशन चाहे जितना बढ़ा दो रिएक्शन नहीं बढ़ेगा, ठीक। अब जो हाफ ऑफ वी मैक्स होता है, यहाँ पे ज्यादा मतलब कि जहाँ पे आधी वेलोसिटी होती है मैक्सिमम वाले की, उसको हम के एम कहते हैं उस जगह को, ठीक, के एम लिखा हुआ है। तो ये ग्राफ NEET में पूछा गया था, ध्यान रखिएगा। जहाँ पे half of rate of reaction होता है वहां पे उस जगह के कंसंट्रेशन को हम के एम कहते हैं, ठीक। तो इधर हमने वेलोसिटी ली है, इधर हम कंसंट्रेशन लिए हैं, ठीक। तो ये ग्राफ ध्यान रखिएगा। तीसरा इनहिबिशन, जिसमें एग्जांपल दिया है competitive inhibition, inhibition of succinate dehydrogenase by malonate. Succinate dehydrogenase का जो इनहिबिशन होता है मेलोनेट के द्वारा, वो एक तरह का कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन होता है, ठीक। इनहिबिशन होता है कि मना करना, यानी कि हम एंजाइम को एक, उसकी अपनी एक्टिविटी करने से रोक देते हैं किसी और एंजाइम के द्वारा। जैसे कि सक्सिनिक डिहाइड्रोजनेस जो होता है ये अपनी एक्टिविटी नहीं कर पाता है अगर इसके साथ मेलोनेट आ गया, तो मेलोनेट क्या करता है, सक्सिनेट डिहाइड्रोजनेस को रोक देता है, तो इसको कहते हैं इनहिबिशन। तो इनहिबिशन कई तरह के होते हैं, लेकिन NCERT में सिर्फ कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन दिया गया है, तो ये वाला ध्यान रखिएगा, ठीक। अब NCERT में क्लास दी गई है एंजाइम की, छह क्लास होती हैं, oxidoreductase, transferase, hydrolases, lyases, isomerase और लाइगेस। ये छह क्लास एंजाइम की होती हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। आखिरी है कोफैक्टर्स। कोफैक्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल NEET से क्वेश्चन आता है इसमें। तो कोफैक्टर क्या होता है, आर नॉन प्रोटीन पार्ट्स। ये प्रोटीन, देखिए प्रोटीन क्या होता है, होलो एंजाइम होता है। होलो मतलब होता है पूरा, तो पूरा एंजाइम जो होता है वो प्रोटीन होता है। इसमें दो पार्ट होते हैं, एपो एंजाइम, एपो एंजाइम वो वाला पार्ट होता है जो कि प्रोटीन होता है, और कोफैक्टर, कोफैक्टर क्या होता है, नॉन प्रोटीन पार्ट, यानी एंजाइम में जो नॉन प्रोटीन पार्ट होता है उसको हम कोफैक्टर कहेंगे। अब कोफैक्टर तीन तरह के होते हैं, प्रोस्थेटिक ग्रुप, को एंजाइम और मेटल आयन। प्रोस्थेटिक ग्रुप जो होता है बाइंड टाइटली टू एंजाइम, ये एंजाइम से बहुत ही टाइटली बाइंड करता है। फॉर कैटलेज एंड परऑक्सीडेज, अगर कैटलेज और परऑक्सीडेज की बात करें तो haem is a prosthetic group, haem नाम का एक प्रोस्थेटिक ग्रुप यूज होता है कैटलेज और परऑक्सीडेज में, ठीक। फिर आते हैं coenzyme. Coenzyme bind apoenzyme for short duration, ये एपोएंजाइम से बहुत थोड़े समय के लिए बाइंड करता है फिर हट जाता है, ठीक।
अब यहाँ पे एक चीज इन एनएडी, एनएडी और एनएडीएच में vitamin niacin is coenzyme. Vitamin niacin जो होता है ये एक तरह का कोएंजाइम है, ठीक, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो विटामिन भी कोएंजाइम की तरह एक्ट कर सकता है, ये चीज ध्यान रखिएगा। तीसरे है metal ion. Metal ion form coordinate bond. Metal ion जो होते हैं, जो मेटल आयन होते हैं ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म करते हैं। एग्जाम्पल जिंक, जैसे कि जिंक इन कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, किस चीज में, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज में, ठीक। तो ये तीन तरह के कोफैक्टर हैं और कोफैक्टर का टॉपिक जो होता है वो हर बार आता है, तो ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ठीक है, अब हमारा Mind map पूरा हो गया और ये तीन पेज का Mind map था, तीन पेज का Mind map था और इसको सॉरी इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और pdf डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you very much.